Hi everybody, very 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 warm welcome to Vedanta Young Wanderers और मैं हूँ आप लोगों की Master Teacher नभुमिता भटाशाजी और guess what आज हम क्या करने वाले हैं? आज हम पढ़ने वाले हैं Friction का chapter और obviously Friction के chapter में भी जैसे की हमारा Mind Map series चल रहा है क्योंकि हम Mind Map हर एक session में कर रहे हैं तो August की आज का भी जो चाक्टन है वो हम पूरा पूरा एक ही बार में Mind Map से complete करेंगी वी को इस definitely होगा कुछ पुराने साल के जो question paper है उसमें से कुछ हम सवाल भी solve करेंगी और साथ ही साथ जो है हम subjective questions मतलब जो कि हमारे school exam में 5-6 मार्क के जो सवाल आते ना उनको भी हम solve करेंगी ठीक है तो चलो without much further ado शुरू करी देते हैं आप मुझे पता है कि आप लोगों को यह भी पता है कि दोड़ते भागते और हसते खेलते जो क्लास हो जाए बढ़िया तो चलो आज का हमारा dose of motivation एक बार देख लेते हैं जो आपको पढ़ाई करनी है मभी बाबा की रिस्पेक्ट करनी है बड़े इज़त करनी है आपके इज़त करनी है आपके इज़त करनी है लेकिन इज़त तभी करना जब दूसरा इंसान भी आपके इज़त करता है ठीक है ऐसा नहीं कि बड़े है तो से इज़त करना है यह वास गलत होती है, आपको इज़द के लिए मिलनी भी चाहिए, ठीक है, तो बस, यही फॉलो कर ले लो, और तो बांकिया, आप तो हो ही हमेसी, तो चलो, शुरू करते हैं हमारे इस चाप्टर के माइंड माप से, तो फ्रिक्शन क्या है, अब हम में से सब को पता है कि यह जो फ्रिक्शन है, यह एक पोर्स है, और तो और यह क्या पोर्स है, यह एक कॉंटाक पोर्स है, हमें यह भी पता है, है ना, फ्रिक्शन is a contact force. मतलब frictional force को in picture आने के लिए क्या करना होता है? दो bodies को in touch में रहना पता है. है ना? Two bodies have to be in touch, have to be in contact to be able to produce frictional force. है ना? यह हमें पता है. और हमें यह भी पता है कि friction जो है it is usually opposite to motion. मतलब यह resist करता है. motion को सही तरीके से जब भी motion इस direction में हो रहा है तो friction कहा रहा है कि no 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 where are you going? no no I won't let you go. friction उसको रोकने के कुशिश करता है. है ना? friction उसको रोकने के कुशिश करता है. लेकिन अब इस chapter में एक आठा है twist. twist किया है? अभी अभी हमने पढ़ा कि friction opposite होता है friction resistant करता है motion को लेकिन आपको पता है क्या, बिना friction के भी जिन्दीगी चली नहीं सकती, और इसे वज़े से हम friction को गुलाते हैं, friction is a necessary evil, friction को हम क्या गुलाते है, necessary evil, मतलब ये एक जानी दुश्मन है, बट जरूरत भी है, इसके बिना भी हम जी नहीं सकते हैं, necessary evil है, बताओ कैसे, देखो friction जो है, हमारे जूते चपल को ना फाड देता है, बहुत दिनों तक आप चपल पहनते हो, पहनते हो, पहनते हो, पहनते हो, तो आपका चपल होता है, बिल्कुल ऐसा सपाट हो जाता, it becomes absolutely smooth, isn't it, yes it does, do you know why, because of friction, so you have to buy a new, you know, new चपल, and the same way you also have to buy a new tire, आपको टायर भी चेंज करन पड़ता है, लेकिन बात बताओ, यह कि अगर फ्रिक्शन नहीं होता, do you know कि ना तो हम चल पाते हैं, ना तो हम रन कर पाते हैं, ना तो हम गाड़ी चला सकते हैं, गाड़ी चलाने के कोशिश करते हैं, और गाड़ी, the car बोड़ा बोली, I want that if you know, हाँ देल्दी, विंट्यो कियो, fast and furious, skid, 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 यह होता है, the car would have only skid, the car सिर्फ skid करता रहता, चला तो आप बिल्कुल भी नहीं पाते हैं, तो समझ आ रहा है, फ्रिक्शन के वजह से ही हम गाड़ी चला सकते हैं, गाड़ीों में ब्रेक मार सकते हैं, हम जो खुद चलते हैं, वो, that is possible, रनी, यह जो मैंने pen पकड़ा हुआ है, और यह जो मैं लिखूंगी अभी इस से, यह pen से, यह सारी-सारी चीज़े friction के वज़े से यह possible है, बना नहीं हो सकता है, बिना friction के हम गाड़ीों को चला तो दूर की बात, ब्रेक तो बिल्कुल ही नहीं मारते हैं, ठीक है, ब्रेक तो करती है, friction skid से, skidding से भी prevent कर वाते हैं, सकिडिंग नहीं होने देता है, ठीक है, ठीक है, तो एक और चीज़, हम समझते हैं कि रेको friction क्हा इस्तमाल किया जाता है, क्या क्हा इस्तमाल किया जाता है, आपने यह देखा है, कि चाकु को धार करने से पहले, वो एक मशीन आते ह जिसमें चाकु धार हो जाती है, यह क्या है, यह जो आपने contact किया, friction ही था, वो friction की वज़े से आपकी चाकु धार हो भी, yes, drilling machine uses the concept of friction, absolutely, और तो, और friction पते हैं क्या करता है, आप ऐसे जरा हाथ को यू, यू करो, गराम हो जाता है आपका हाथ, पता है क्यों, तो इसका मतलब है कि जो frictional force है, because of the resistance, है न, यह motion को resist करता है, motion को होने नहीं दे रहा, और इस वज़े से क्या होता है, कि heat की production होती है, और जब heat की production होती है, तो obviously, we are going to use it, heat generate हो गया, है न, heat generate हो गया, लेकिन कई बार क्या होता है, कि इसी वज़े से wastage of energy भी होता है, जैसे कि पुराने जमाने कि जो बल्ब होते थे यलो वाले, उसमें क्या होता था, इलेक्ट्रोंस जब वायर में से बुदरते थे, तो वो एक दूसर से टकराते थे, और टकराते वें friction प्रड्यूस होती थी, उससे बहुत जादा heat होता था, लेकिन या, बल्ब से तो हमें light मिलनी चाहिए थे, हमने क बना था, लेकिन क्योंकि ये बल्ब इतना heat दे रही थी, इसका मतलब है कि बहुत सारी energy जो थी, वो waste हो गए, और इसलिए हमने क्या क्या है, हमने CFL बल्ब लेकिया रहे थे, अब एक बात बताओ जरा, आपको क्या रखता है, कि क्या friction को हम बढ़ा सकते हैं, या घटा सकते उपस, we can't do that, हम friction को जो है, increase भी कर सकते हैं, और decrease भी कर सकते हैं, ठीक है, increase और decrease हम दोनों करते हैं, कैसे, अगर आप roughness बढ़ा दोगे, किसी एक surface की अगर roughness को आप बढ़ा दोगे, roughness increases, friction also increases, ठीक है, friction also increases, और अगर आपने roughness घटा दी, if you decrease the roughness, then friction also decreases, तो चलो आब एक ए करकी सारी चीज़े पढ़ लेते हैं. What is friction? ये meme बढ़ या लग रहा है कि नहीं लग रहा है बता? ये देखो, ये सूर को देखो, कीचर में किस तरह फिसलते फिसलते जा रहा है और ये back कर रहा है कि यार friction को remove करो. तो चलो friction का समझ लेते हैं. Friction क्या चीज़ है? तो friction is a force that resists motion. ठीक है? That resists motion. It is generally, generally it is, it is opposite to motion. ठीक है? Generally it is opposite to motion. Not always, not always. ये जो है example कि कौन-कौन से ऐसे motion होता है जिसमें कि friction मतद करता है, ये आप बड़े classes में पढ़ोगे, अभी के लिए छोड़ तो, ठीक है? आप बात ये है कि factors, कौन-कौन से ऐसे factors है, जो कि friction को affect करता है. या तो friction को बढ़ा देता है, या तो friction को घटा देता है. ऐसे कौन से factors है? चलो इसकी paradigm बात कर लेते हैं. देखो, smooth surface अगर होगी, अगर बहुती smooth surface होगी, तो friction low होगा. और अगर rough surface होगी, तो friction जाता होगा. तो इसका मतलब है कि roughness is a factor. Roughness, अगर roughness को आपने घटा दिया, अगर roughness को आपने घटा दिया, तो क्या होजाता है? Friction भी जो है, वो घट जाता है. ठीक है? और अगर हम लोगों ने roughness को increase कर दिया, तो friction जो है, वो भी increase कर जाता है. Am I right? है न, यही चीज़ बताया मैंने अभी अभी थोड़े तिर पह अगर मैंने यहां पे एक 10 kg का चावल का पोठल ही रख दिया, और फिर अगर आपने बोले के नभवित अमाम कहने हो गया ता अपाल भी लाइक, क्या हो जाएगा? उठ निक बाओंगे वारे, क्यों? क्योंकि mass of object बढ़ गई न, क्योंकि आपने 10 kg का चावल रखा है, तो अ अगर आप बढ़ा दोगे तो क्या होता है? मास बढ़ेगा, friction भी बढ़ेगा, ठीक है? friction भी बढ़ेगा. अचाव, सबसे पहले तो यह समझते है, क्यों है, friction होता क्यों है? कि कोई भी चीज ले दो कि यह जेको ग्लास की बॉटल ले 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 लेते हैं यह बड़ा स्मूध है लेकिन इसको अगर हम माइक्रोस्कोपिक नजरिये से देखेंगे तो हमें दिखेगा कि इसमें भी अनीजन सर्फेस है ऐसा नहीं है कि एकसा स्मूध सकते हैं तो यह दर हम ल कि आप क्या होता है एवरी सर्फेस रेखुलारिटी एह एक दूसरे इस तरह से मिल जाती है यह एक दूसरे को हैसे पकड लेती है, जब इस तरह से पकड लेती है, तब यह जाने नहीं देते हैं, दूसरे को छोड़ते नहीं और इस वज़े से friction आती है, तो अगर मैं इसका एक diagram बनाओ, तो यह देखो, diagram कुछ इस तरह से बनाएंगे, ठीक है, diagram कुछ इस तरह से बनाएंगे, देखो, यह हो वाला है यह एक दूसरे सर्फेस का आनिवनने से दोनों ने देख़ा एक दूसरे को जगर के पकड़ लिया है ना दोनों ने एक दूसरे को जगर के पकड़ लिया तो हम यह लिख सकते हैं कि the irregularities of a surface the irregularities of surface hold on to each other the irregularities of surfaces hold on to each other hold on to each other giving rise to friction each other giving rise to friction all right it gives rise to friction all right you got it तो अब बानो कि यहां पे यह जो unevenness था इसमें अगर मैंने बजन और बढ़ा दी तो बजन बढ़ जाएगा तो यह और चिपक के बढ़ जाएगा है ना बजन बढ़ जाएगा तो यह और चिपक के बढ़ जाएगा तो इसका मतलब है कि friction और बढ़ जाएगा तो mass of the object increases friction also increases do we understand this we do we do now material of surface and object वही बात है roughness वाली बात है अगर surface smooth रहेगी तो friction जो है कम हो जाएगी और अगर आपने roughness बढ़ा दी तो क्या हो जाएगा friction ज्यादा हो जाएगा area of contact जितना ज्यादा area contact में रखोगे उतना ही ज्यादा friction बढ़ेगा क्यों क्यों फिर interlocking भी तो ज्यादा हो होगी यहाँ पे होगी यहाँ पे होगी लेकिन अगर मैंने area बस इतना रखा होता तो देखो फडसा चूट जाता अगर मैं सिफ यह दो उंगले से हाथ पकरू तो चूट जाएगा यह लेकिन यह चार उंगले से पकड़ने के बाद भी ताकत लगी ना खोलने में बस area of contact shape of contact भी better करता है अगर shape इस तरह से हुआ तो जादा time लगेगा जादा contact बनेगा लेकिन अगर shape इस तरह से रहा और यह रहा तो देखो contact बस इतने में ही हो रहा है ना contact बहुत कम जगा और other forces भी अगर मतलब मान लो की gravity आ गई तो उससे भी friction effect हो सकता है और भी बाकी बाकी जो forces कि ठीक है अब friction जो है चार तरीके कि हम बहुत सकता है एक होते है static friction अब जरा हम static friction को समझते हैं मान लो एक इधर बखसा है, ठीक है, मान लो यहाँ पे एक बॉक्स रखा है, ठीक है, यहाँ पे एक हमारा बॉक्स है, ठीक है, अब यहाँ पे हमारे पास रामुका का, यह कौन है, यह हमारे रामुका का, ठीक है, यह हमारे रामुका का, ठीक है, यह हमारे रामुका का, ठीक ह तो सबसे पहले इन्होंने लगाया 5 Newton box ने बोला कि अरे काका क्या लगता है आपको ऐसे ही नहीं box ने क्या क्या उल्टा box ने भी लगाया यहां पर 5 Newton box ने का ऐसे थोड़ी जाओ के इतने आसानी से काका नहीं हो पाएगा तो जाने ने प्वक्स में अब राभू काका ने क्या क्या उन्होंने बोला कि ने बेंड करके यहा जाने चाओ करके असा लगाया ठीकर तो कितना लगाया आब इन्होंने confident box ने बोला कि औहाम मेरी पास भी है 10ート तो इन्होंने क्या कि box ने भी बोला कि आप ना ने दिनी को फॉक्स में जाने ने गिया पर स्था रामु काका ने बुला कि अरे तेरे को क्या लगता है कि मैं हार मानने वालों मैं हार ने मानूँगा अब रामु काका और घुटने तो छोड़ो वो एकदम almost लेटी गए और उन्होंने जो लगाया अरे यह इस तरह से ठीक है आप इन्होंने लगाया आप इन्होंने बता है कि इतना लगाया है बस 11 न्यूटन लगाया 11 न्यूटन लगाया और बॉक्स सरासर मूँग कर गया क्यों? 11 न्यूटन जैसे ही रामु काका ने लगाया बॉक्स ने बॉला कि I surrender I surrender I'm so sorry I can't do it I'm so sorry हाँ ठीक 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 लेजाओ इतने देर तक आपने देखा कि बॉक्स कैसे अपने आपको जो है अजस्ट कर रहा था रामु काकाने पाथ न्यूटन लगाया और बॉक्स ने लगाया न्यूटन लगाया रामु काकर ने दस न्यूटन लगाया और बॉक्स ने लगाया लेकिन जब 11 N लगाया तो बॉक्स ने कहा कि अब हार मान गया, बस को क्या मैं रहा हूँ, तो यह जो 10 N तक जो बॉक्स ने अपने आपको adjust करते करते जो force लगाया, इसी को कहते static friction, तो अब ज़र इसकी definition समझ लेते, कि static friction is basically, देखो यहाँ पर मैं लिख देते हूँ, ठीक है, ध्याँ से देखना बचलो, ठीक है, ध्याँ से देखना इसको, क्या लिख रही हो मैं यहाँ आपर, static friction is a self-adjusting, it is a self-adjusting friction, it is a self-adjusting friction, yes, friction, exerted by, exerted by an object, by an object, to remain stationary, ठीक है, क्या कर रहा है, box लगा रहा है, ताकि मैं यहीं पर हूँ, box जाना नहीं चाहता है एक जगा से, तो it is a self-adjusting friction, exerted by an object, to remain stationary, समझाया, समझाया, और जो है, यह जो 10 newton, यह 10 newton इसकी limit थी, तो उसे बोला जाता है, limiting friction, ठीक है, क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है, limiting friction, limiting friction के बार, static friction, sliding friction मैं जाता है, कैसे, यह बताओ, 10 newton तक जो है, box ने बोला कि, यह, मैं यही पर हूँगा, 11 newton देते ही, box क्या-क्या, 0, 0, 0, 0, 0, करके सरकने लगा है न, तो limiting friction से पहले, limiting friction पहुँचने से पहले, यह static था, limiting friction के बाद, यह sliding करने लगा, समझ आ गया है, समझ आ गया है, तो limiting friction, static friction में होता है, और static friction एक self-adjusting सा friction है, ठीक है जी, चलो, अब हम आगे पहुचते है, sliding friction के, sliding friction क्या होता है, बचा, sliding friction को समझते है, sliding friction जो होती है, वो force होती है, force required, the force required, for an object, for an object, ठीक है, to slide, slide करते हुए, slide करते हुए, जो एक friction उसको मिल रही है, न, yes, the force required for an object, to slide, or to be in constant motion, इसी को बुला जादा है, sliding friction, तो slide कर रही है, करते है, लेकिन friction उसको मिल रही है, friction उसको कह रहा है, कि अरे रुग जा, अरे मज़ जा, अरे मज़ जा, तो ये करते-करते-करते कि पहुच गही होगी, तो ये sliding friction हो जा है, और rolling friction के तो बहुत ही असान ह हमने अपने trolley देखे है, trolley, हमारे trolley में जो पहिए लगे होते हैं, उसके वज़े से trolley कितना आसान तरीके से चल जाता है, कि चल जाता है, लेकिन वही सेम वज़न अगर हमें उठाना पड़ता, तो फिर हमें कूली बुनाना पड़ता है, कूली नंबर बुलाना पड़ता पता है क्योंकि rolling friction में area, देखो area कम है, area less है, और rolling friction में time भी तो कम दे रहे हो, क्योंकि वो पईया गूम रहा है, तो आपने time ही ने जिया, irregularities को मिलने के लिए आपने time ही ने जिया, तो बस वो roll करता गया, करता गया, करता गया, और वो निकल गया, तो rolling friction सबसे चोटी बने ठीक है, all right, अब आप फाइनली आते हैं हमारा चौथा friction जो कि है fluid friction, आपको क्या लगा, friction देख solid में हो रहा है, not at all, friction liquid में होती है, और हवा में होती है, अच्छा बताओ आप में से किते लोगों को swimming आते है, swimming करते हो आप लोग, तो swimming करते हो, swimming करते हो, swimming करने के बाद के हो, सास जड़ जाते हैं, क्यों? क्योंकि पानी आपको आपको रोपने की कोशिश करता है, जो पानी ना पानी, पानी ने कहां कि नहीं नहीं भाई, मैं रोपने की कोशिश करता हूं, पानी ने बार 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 कोशिश करी आपको रोपने के लिकिर आप जिर्दी कोशिश कर रहे हो लेकिन पानी आपको धक्के मारा है कि अरे नहीं मच्चा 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 तो यह होता है fluid friction आपने यह भी देखा होगा कि नाव जो चलाते हैं वो और जो होता है उससे जब को करते हैं हाथ बहुत दर्द होता है पता है क्योंकि इतना सारा पानी को जो हटाना पड़ता है आप लिटरली पानी को जो हटा रहे हो अपने सामने से ताकि आप जा पाओ और fluid friction में एक चीज जो सबसे ज़ादा मदद करती है वो है shape of the object क्या है shape of an object ठीक है किसी भी object की shape जो होती है ना वो streamlined बनाई जाती है इस तरह से मचली वाले shape में या चिडिया जैसे shape में दोनों streamline है ठीक है दोनों streamline है इसको मचली या चिडिया की जो shape होती है वो क्या करता है fluid friction को reduce करने में बहुत जाता काम करता है ठीक है कैसे अब आप पुछ होगी कैसे माम चलो मैं यहां पर मचली बनाद लेगा यह shape और यह मान लो आपका box वाला shape है देखो अगर कजी दींत में अगजी की में हवा या पानी इस-से आ रही है तो कितना ज्यादा चुर्च करते है एक पॉर्ढ़ेशिए नहीं लाँएं तो को अर फ्रिक्षें कल ठीक है divides आजले हा एक हाँ जहांस में चड़ कम है जब आप हवाी जहाँ मैं चड़ बहु आपको पता और उसको रोकने की कुशिश करते हैं, लेकिन वो रोक नहीं पाते हैं, कि अपनी चल रहे हैं, और यह जो fluid friction है, इसको हमने एक और प्यारा सा नाम दिया है, उसका नाम है drag, drag force या fluid friction exactly same होता है, ठीक है, यह ध्यान रखना, चलो आगे चलते हैं, अब जरो friction के advantages समझते हैं, friction अ spikes होते हैं, cricket players, वो कभी खेली नहीं पाते हैं, वो चलते चलते हैं, slip होके गर जाते हैं, यह सारी चीज़े होते हैं, ठीक है, तो with this note, chapter यहां पर खतम होता है, अब हम चलते हैं, जरो शॉर्ट आंसर कुछ देख लेते हैं, चलो, why do car wheels often spin on icy road, जब भी आप किसी बर फीले रा क्या है, friction इतनी कम हो गई है कि गारी घूम जाते हैं, गारी skid कर जाते हैं, ठीक है, alright, why a vehicle slows down when brakes are applied, brakes क्या करते हैं, इस तरह से पईये को पकड़ लेते हैं, friction increase हो जाता है, when brakes are applied, the brake pads press against the discs of the rotating car wheels and this produces friction between brake pads and the discs, making the wheels to slow down and ultimately stop, ठीक है, alright, आगे बर्ते हैं, why it is convenient to pull the luggage fitted with rollers or even a child can pull attaches and other pieces of luggage fitted with rollers, why is it so, अभी बने बुला न, rolling friction सब से का मोता है, rolling friction reduces friction to a great extent and it is always easier to roll than to slide a body over another, है na, that is the reason it is convenient to pull the luggage that is fitted with when we strike a mastic against the surface, it catches fire, कि वरीजन, when we strike a mastic against the rough surface, then the friction between the head of the mastic and the rough surface produces heat, this heat burns the chemicals present on the head of the mastic due to which the mastic catches fire, समझे, ठीक है, आप पाइन भी चलते हैं, अंगले सवार पे, explain why the sliding friction is less than the static friction, यह बताओ, आंटर इस, friction is caused by interlocking of irregularities in the two surfaces, when the object starts sliding, the contact points on its surface do not get enough time, to lock, इनको time ही नहीं मिलता लॉक होने का न, क्युकि इतनी जल्दी जल्दी वो मूव हो रही है, उपर से contact area इतनी कम है, So, the sliding friction is slightly smaller than the static friction and we find it somewhat easier to move the object already in motion than to get it started. समझा झाग जाग ठीक है? Now, when we try to push a very heavy box kept on the ground, it does not move at all. Which force is preventing this box to move forward? Where does this force act? answer is when we push a very heavy box kept on the ground it does not move at all because frictional force balance which we force limiting self-adjusting friction so there is no net movement of this box and it acts in its direction opposite to the portion of that understand explain why objects moving in fluid must have special shapes this streamline shape can you explain that if fluids exert force of friction on objects in motion through them and the frictional force on an object in a fluid depends on its speed with respect to the fluid now the frictional force also depends on the shape of the object and the nature of the fluid it is obvious that when objects move through fluids they have to overcome friction acting on them in this process they lose energy efforts are therefore made to minimize the friction okay now give examples to show that friction is both a friend and poor friction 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 we help in writing friction friction with pen or pencil and the disadvantage is that friction wears away the soles of our shoes the tires of vehicles wear out gradually due to friction got it now which is easier to hold in a hand कुलहर, अर्दिन पॉट और ग्लास अव टंबलर, क्योंकि कुलहर में जो है, जादा रफ सरते से, कुलहरी की, जो मिट्टी का जो बनाने होता है, उसमें जादा रफ सरते से, तो उसको पकड़ना असान है, लेकिन हमारा जो यह ग्लास होता है, यह रिको काफी स्मूध है, त अब मैं आप लोगो को बता तो कि क्विस का जो लिंक के वो डिया गया है, बचालो तो आप लोग सी कर ले ना, मैं लाइव नहीं हूँ क्योंकि मैं चुटी पे हूँ और रफ सी यू बपर सुन जैसे है मैं चुटी ज़रूर मिले हूँ कि आपको लिंक मिल जाएगा, आप Thank you so much. Tara, buh-bye and lots and lots of love. Everybody, see you. All the very best for your exam. Tara.